Hello friends, I am Aditya and you are watching German class. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Blocked Account. आपने देख ही लिया होगा टाइटल BlockedAccount. क्या होता है BlockedAccount, किन लोगों को इसकी रिक्वायरमेंट होती है, ये सब हम देखेंगे डिटेल में। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। BlockedAccount होता है जर्मनी में अगर आपको एज ए स्टूडेंट जाना है, चाहे वो एक साल, दो साल, तीन साल के लिए जाना है, चाहे आप Job seeker Visa पे जॉब ढूंढने के लिए जा रहे हो, आपको BlockedAccount की ज़रूरत पड़ती है। BlockedAccount एक स्पेशल टाइप का अकाउंट होता है जो आपको खुलवाना पड़ता है जर्मनी में जाने से पहले। ये वीज़ा की एक रिक्वायरमेंट होती है। ये BlockedAccount जो 2020 ईयर का जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग 10,300 यूरो का होना चाहिए एक साल के लिए। इसका मतलब ये है कि एक साल तक आप अपना खर्चा कैसे करोगे ये आपको जर्मन एम्बेसी को बताना पड़ेगा। इसी के लिए BlockedAccount बनाया जाता है। इस BlockedAccount को आप अलग-अलग एजेंसीज के माध्यम से बना सकते हो। एक्सपैट्रियो एक बहुत बड़ी कंपनी है, और भी आप गूगल पे सर्च करके काफ़ी कंपनी से कॉन्टैक्ट करके इस अकाउंट को ओपन करवा सकते हो। तो मैंने आपको बता दी इसकी रिक्वायरमेंट। जो भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स होते हैं, जो यूरोपियन यूनियन कंट्री का पार्ट नहीं है, जिनकी country suppose India, Bangladesh, Nepal, Asia, America, Canada, Brazil, जो भी यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है देश, उन सभी लोगों के जो स्टूडेंट्स हैं, उन सभी कंट्रीज़ में जो स्टूडेंट्स रहते हैं, जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स जर्मनी में जाते हैं Job seeker Visa पे, चाहे वो स्टडीज़ के लिए जा रहे हैं और चाहे वो लैंग्वेज कोर्स करने के लिए जा रहे हैं, आपको BlockedAccount की ज़रूरत पड़ेगी। ये एम्बेसी की रिक्वायरमेंट है। वीज़ा आपको तभी मिलेगा जब आप BlockedAccount दिखाओगे। इसका मतलब ये होता है कि गवर्नमेंट जर्मन एम्बेसी जानना चाहती है कि आप एक साल तक अपना खर्चा कैसे करोगे, क्या आपके पास सर्वाइवल के लिए सफिशिएंट फाइनेंशियल एड है, से आपके पास फाइनेंशियल बैलेंस है, आपका अकाउंट इतना है कि आप वहाँ पे एक साल तक रह सकते हो। इसी को बोलते हैं BlockedAccount. तो ये आपको वीज़ा की रिक्वायरमेंट फुलफिल करने के लिए चाहिए होता है और एक ये मस्ट रिक्वायरमेंट है। इससे आप बिल्कुल भी बच नहीं सकते और इसके बिना आपका कोई भी काम नहीं चलेगा। हाँ, एक कंडीशन होती है, अगर आपका कोई भी नॉन पर्सन जर्मनी में ऑलरेडी रहता है और वो आपको स्पॉन्सर कर देता है तो आप एम्बेसी में जाके ये दिखा सकते हो और आपको BlockedAccount से छूट मिल जाती है। इसके बारे में डिटेल में आप पढ़ सकते हो, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये होता है BlockedAccount, इसमें कैसे फंक्शन करते हैं। सपोज मैंने जैसे बताया अभी फिलहाल 10,300 यूरो आपके अकाउंट में होना चाहिए एक साल के लिए। अगर आपकी स्टडीज़ दो साल के लिए आप जा रहे हो मास्टर्स पढ़ने के लिए, तो आप एक साल का आपको ये अपना फंड सफिशिएंट दिखाना पड़ेगा। और जो स्टूडेंट्स होते हैं बड़ा स्मार्टली होते हैं, बड़ा स्मार्टली वर्क करते हैं। जैसे वो जर्मनी में लैंड करते हैं, सेटल होने के बाद तुरंत पार्ट टाइम जॉब स्टार्ट कर देते हैं और अपना खर्चा उस पार्ट टाइम जॉब से करते हैं और पूरे साल उनका BlockedAccount अनटच रहता है, वो बिल्कुल ऐसे ही रहता है जैसा वो स्टार्टिंग में था। मतलब कि वो इसमें से कोई भी अमाउंट विड्रॉल नहीं करते हैं। तो ये भी आप कर सकते हो। उसमें क्या है कि सेकंड ईयर के लिए आप एम्बेसी को सेम BlockedAccount का जो अमाउंट है वो शो कर सकते हो और आपको अलग से अमाउंट नहीं चाहिए होगा। मतलब ये कि आपका अकाउंट ब्लॉक है, आपको मंथली अगर आप देखो दस हज़ार तीन सौ यूरो को ट्वेल्व से डिवाइड कर दो तो जो भी आपका आता है वो आपको मंथली अमाउंट उतना हर महीने आपको मिलता रहेगा Blocked Account से, अगर आपको ज़रूरत है तो। उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। अगर हम ऑन एन एवरेज देखो तो शायद आपको 800 साढ़े आठ सौ यूरो पर मंथ ही उस Blocked Account से निकालने की परमिशन होगी। इसीलिए इसको Blocked Account कहता है। इसमें जो आपका अमाउंट है वो ब्लॉक हो जाता है एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए। तो अपना Blocked Account बनाना बहुत ज़रूरी है आपको, किसी भी कंपनी के थ्रू आप बना सकते हो। और जर्मनी में लैंड करने से पहले, इवन वीज़ा की अपॉइंटमेंट से पहले आपको ये तैयार करना होगा जितना जल्दी हो सके। बहुत इंपॉर्टेंट होता है Blocked Account जर्मनी में जाने वाले सभी स्टूडेंट्स, और जैसा मैंने बताया Job seeker Visa के लिए भी ये ज़रूरी है। इसकी रिक्वायरमेंट स्टूडेंट्स के लिए अलग होती है, Job seeker Visa जो कि सिक्स मंथ्स का होता है उसकी रिक्वायरमेंट अलग होती है। Job seeker Visa के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, ऊपर आप आई बटन पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हो। इसके अलावा कोई और आपको डाउट होता है तो कमेंट में लिख सकते हो, I will see and read your comment और डेफिनेटली I will reply.